आज हम बनाएंगे एकदम झटपट से बनने वाला बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और सभी को पसंद आने वाला Saffola मसाला oats. इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे बहुत ही थोड़ा सा तेल, करीब दो चम्मच के करीब। तेल गर्म हो जाए बस, उसके बाद इसमें हम डाल देंगे आधे छोटे चम्मच जीरा और अपने स्वाद अनुसार इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। तो यहाँ पे थोड़ी तीखी मिर्च है तो इसलिए मैं एक बारीक कटी हुई मिर्च डाल रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे दो मीडियम साइज बारीक कटा हुआ प्याज। अब यहाँ पे प्याज को हमें हल्का सा भून लेना है बस, उसके बाद इसमें हम डाल देंगे मटर। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी कटोरी मटर डाली है। तो मटर को भी हमें यहाँ पे अच्छे से भुनना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि मटर को ढक देंगे ताकि बिल्कुल अच्छे से पक जाए, थोड़ी भी कच्ची ना रहे। तो यहाँ पे मैंने मटर प्याज डाला है ना, आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियाँ डाल सकते हैं, जैसे कि शिमला मिर्च, गाजर, जो भी घर में सब्जियाँ हों आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मटर अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ पे मैंने डाला है दो मीडियम साइज़ बारीक कटे हुए टमाटर और साथ ही साथ इसमें हम डाल देंगे नमक और हल्दी। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और फिर इसे हम ढक देंगे ताकि टमाटर वगैरह सारी चीज़ें जो है अच्छे से गल जाए। बाकी इसमें हमें और कोई एक्स्ट्रा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको नमक हल्दी डालना है, क्योंकि जो Saffola मसाला oats होता है ना, उसमें पहले से ही मसाला होता है, उसका फ्लेवर इतना ज़बरदस्त होता है कि आपको बहुत ज़्यादा उसका टेस्ट पसंद आएगा। तो यहाँ पे देखिए टमाटर पूरी तरह से गल चुका है और मटर वगैरह भी अच्छे से पक चुके हैं। तो अब यहीं पे हमें क्या करना है कि इसमें डाल देना है Saffola मसाला oats. तो यहाँ पे देखिए मैंने Saffola मसाला oats का छोटा पैकेट लिया है, सोलह रुपये का मिल जाता है ये मार्केट में। तो यहाँ पर मैं इसका दो पैकेट डाल रही हूँ। दो पैकेट तीन से चार लोगों के लिए पर्याप्त हो जाता है। तो बस अब इसमें हमें डाल देना है पानी। तो यहाँ पे हमने दो पैकेट Saffola मसाला oats डाला है और दो ग्लास भर के पानी भी डालेंगे। इतना पानी परफेक्ट होता है, लेकिन अगर आप चाहते हैं इसे थोड़ा सा गाढ़ा या पतला तो आप पानी थोड़ा सा घटा बढ़ा सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे और बस इसके बाद इसे हमें मीडियम गैस पे पकाना है अच्छे से ढककर। तो इसे हम ढक देंगे और डेढ़ से दो मिनट बाद इसे चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये हल्का हल्का सा अभी पका है, हल्का हल्का सा गाढ़ा हुआ है। तो इसे अभी हमें अच्छे से और पकाना है, तो इसे हम फिर से ढक देंगे। चेक कर लेंगे इसे। तो यहाँ पे देखिए पूरी तरह से पककर तैयार हो चुका है। बस इसे थोड़ा सा गाढ़ा होने के लिए हम आधे से एक मिनट तक इसे और पका लेंगे। तो ये हमारा Saffola मसाला oats बिल्कुल बन के तैयार है। इसमें हम डाल देंगे सबसे लास्ट में हरा धनिया पत्ती और इसे मिक्स कर देंगे। ये बहुत ही तेज़ी से गाढ़ा होता है, तो इसे आप फटाफट से सर्व करें और फटाफट से खाएं। बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगेगा ये Saffola मसाला oats. बच्चों को भी खिला सकते हैं आप, उन्हें भी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए फटाफट से इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका टेक्सचर कितना ज़बरदस्त लग रहा है ना, उसी तरीके से इसका खाने में स्वाद भी है। तो एक बार आप जब बना के ट्राई करेंगे तो आपको पसंद आएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर आपको ये Saffola मसाला oats की रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।